दोस्तों ये बात जानते हैं हम के बारत के नौर्थिस्ट का साथो स्टेट को सेवन सिस्टर कहा जाता है उनमें से सबसे छोटी और सबसे प्यारी राजी है त्रिपुरा त्रिपुरा का पाकृतिक सुन्देरिय पूरे नौर्थिस्ट में सबसे अच्चा है जो देश-बिदिश की परियटक को आकरशित करती है वैसे तो त्रिपुरा नौर्टिश्ट के सबसे चोटा और बारत के तीसरा सबसे चोटा राज्य है लेकिन त्रिपुरा में दो मुक्य बड़े शहर है जिनमें से एक है त्रिपुरा का कैपिटल अगर्तला और दूसरी है दर्मनगर तो दोस्तों आजकी इस वीडियो में हम लोग त्रिपुरा के दूसरा सबसे बड़ी शेहर यानी दर्मनगर के बारे में बात करेंगे तो मेरा गुजारी शेय वीडियो को पहले से अन तक पुरा देखे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुले तो हैला दोस्तों मैं हसे जैनाथ और आप देखरे आनो नोलज हिंदी यूटिब चैनल को आए जानते हैं दर्मनगर के बारे में दर्मनगर तरिपुरा के दूसरा सबसे बड़ी शहर है जिसका कौल शेत्रफल है 7.77 स्कौर किलोमीटर और इस चोटी सी टाउन की कौल आबादी है 45887 और इसकी पॉपुलिशन डेंसिटी है 5906 पार्क स्कौर किलोमीटर तब बात करते हैं दर्मनगर नाम कहा से आया इस बात पर बहुत कांट्रोवर्सी है कि दर्मनगर नाम आखीर कहा से आया 14 वे शताब्दी में लिकित राजमला गरंते में बताया गया कि दर्मनगर नाम त्रिपुरा के किसी राजा के नाम से आया जिनके नाम में दर्मा वाड था फिर राजमाला में ये भी बताया गया है कि दर्मनगर नाम फोटीकुली नाम से आया है इसका पक्का सबूत किसी के पास नहीं कि दर्मनगर नाम सबसे पहले किस से आया दर्मनगर के स्तानियों स्वधेशी के अनुसार दर्मनगर नाम जमिनदार दर्मजित सिंग से आया है जो त्रिपुरा के राजा के समय के दर्मनगर का जमिनदार थे लेकिन इसमें भी बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी है जो भी हो दर्मनगर शब्द आया तो है इस चोटे सी शहर की ओफिस्यल लेंग्विज है बेंगॉली, कॉकबरक और इंग्लिश और यह चोड़के यहाँ सिलेटी भी बॉली जाती है दर्मनगर की कुल आबादी में से 67.60% हिंदू, 18.40% मुस्लिम्स, 2% बुद्धिस्ट, 1% क्रिस्चान और 2.05% बाकी दरम के लोग रहते हैं दर्मनगर में फिलाल एक रेलवे स्टेशन है जोकी त्रिपुरा का पहला रेलवे स्टेशन है तो अब बात करते हैं हाई स्कूल और कॉलेजिस के बारे में दर्मनगर में फिलाल कॉल 8 हाई स्कूल मौझूद है जिन में से दर्मनगर गाल्स एचे स्कूल बिर्बिक्रों इंस्टिट्टीट डिन्बी एचे स्कूल अधिशामिल है और दर्मनगर में फिलाल एक कॉलेज है दर्मनगर गॉवर्नमेंट डिग्री कॉलेज दर्मनगर के लिटरिसी रेट है 73.66% एंड दिस नमबर इज हायर देन नेशनल लेवरेज दर्मनगर के लिटरिसी रेट काफी अच्छा है और यह चोड़ के दर्मनगर के एरिये में और भी दो कॉलेज मौजुद है एक पॉलाटेखनिकल कॉलेज और एक आईटी आई कॉलेज है दर्मनगर के रूलिंग पाइटी है पीजेपी और दर्मनगर में फिलाल एक हाई कोट एक पॉलिस टेशन एक फायर सर्विस स्टेशन एक डिस्टिक हॉस्पिटल मौजुद है अब बात करते हैं दर्मनगर के कुछ टूरिस्ट प्लेज की बारे में टूरिस्ट प्लेस में से दा प्राइड ऑफ दर्मनगर यानी दर्मनगर काली बाड़ी हौरी मंदिर दर्मनगर शीब मंदिर आदी शामिल है तो दोस्तो ये थी दर्मनगर की कुछ तत्व आपको कैसा लगा वीडियो कॉमेंट में जरूर बताएगा और आप त्रिपुरा के कहा से विलंग करते हो कॉमेंट में जरूर लिकेगा धन्यवाद